हाँ जी, PGBP चल रहा था हमारा। <coughs> आवाज़ थोड़ी डाउन है आज तो थोड़ा एडजस्ट करेंगे, ठीक है। चलो, काफ़ी कुछ देख लिया है हमने अब तक इसमें, और मेन चीज़ जो है ज़रा आएगी अब। और मेन चीज़ क्या है कि हम इस चैप्टर में इनकम की कंप्यूटेशन कैसे करेंगे, है ना। कंप्यूटेशन कैसे करेंगे अगर हमें ये पता लग जाए तो शायद चैप्टर ही ख़त्म हो जाएगा फिर तो, है ना। कुछ चीज़ें रह जाएंगी छोटी छोटी सी, उन्हें निपटा लेंगे। ज़्यादा देर का ये चैप्टर नहीं है, देखते हैं कितने लेक्चर्स इसमें लगेंगे। चलो, हमने बिजनेस की बात करी है यहाँ पर, है ना, बिजनेस या प्रोफेशन। तो भाई बिजनेस में तो एक अकाउंट बनता था, ध्यान होगा आपको अगर अकाउंट से आपने ट्वेल्थ करी है, कॉमर्स साइड से आपने अगर ट्वेल्थ करी है तो पी एंड एल अकाउंट बनता था एक, है ना। ब्राइटनेस की कमी तो नहीं है, और बढ़ा लेते हैं थोड़ी। चलो, पी एंड एल अकाउंट बनता था, लेकिन प्रोफेशन के केस में बनता है income and expenditure account. Income and expenditure account, ये भी सुना होगा जो ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं कि हाँ सर एनपीओ में पढ़ा था ये हमने, ध्यान है, एनपीओ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। अब सर पी एंड एल होता क्या है, एक बात बताओ, प्रॉफिट एंड लॉस नहीं बनाया क्या आपने? चलो, नहीं बनाया तो सीख लेते हैं आज। Trading and profit and loss बनाते थे हम, है ना, कुछ इस तरीके से करके ऊपर लिख देते थे trading and P and L account, और फॉर्मेट बनाते थे वही टी फॉर्मेट ना, यहाँ अमाउंट, अमाउंट और यह पार्टिकुलर्स। सर क्यों बनवा रहे हैं इसे अब? सब्र रखो नलायको, तुम लोगों में धैर्य नहीं है, धैर्य रखा करो। सबसे पहले यहाँ पर ओपनिंग स्टॉक आता था, ध्यान होगा बिल्कुल सर, परचेज आया करती थी, यहाँ सेल आया करती थी, और यहाँ क्लोजिंग स्टॉक, यहाँ कुछ direct expense and then total करके ट्रेडिंग का हम निकालते थे ग्रॉस प्रॉफिट। क्या सर अब भी निकालना है ना बच्चे? तो सर काहे बनवा रहे हैं? कहा ना आपसे कि थोड़ी देर का पेशेंस आप रखें। इस ग्रॉस प्रॉफिट को हम इधर ले जाते थे, है ना। चलो, बाय ग्रॉस प्रॉफिट।
और थोड़ा सा जब ये अकाउंट बढ़ जाता है तो इसका नाम हो जाता है P and L, profit and loss. यानी कि यहाँ तक वाला जो हिस्सा होता है वो होता है अपना ट्रेडिंग अकाउंट का, है ना, यहाँ तक वाला हिस्सा अपना ट्रेडिंग अकाउंट का। उसके बाद में ये जो आता है नीचे प्रॉफिट एंड लॉस शुरू हो जाता है और यहाँ पे ना हम सारे खर्चे डालते हैं अपने, लाइक सैलरी दी हमने और रेंट दिया हमने और इनकम टैक्स हमने पेड कर दिया, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी के बिल हो गए, कुछ मान लो किसी ने गलती से पर्सनल एक्सपेंस भी यहीं से माइनस कर दिए तो वो भी यहीं ले लेते थे हम, मतलब सारे खर्चे, ट्रांसपोर्ट वगैरह के खर्चे हो गए, स्टाफ से रिलेटेड कुछ खर्चे हो गए, स्टाफ वेलफेयर के एक्सपेंसेस मान लो, हालांकि सैलरी हमने ले ली थी ऊपर, कोई नहीं, ठीक है। अब क्या करते थे उन दिनों, क्या करते थे आप, नेट प्रॉफिट निकालते थे, हाँ या ना? बिल्कुल सर, नेट प्रॉफिट निकालते थे sir, net profit, net profit निकालते थे हम इस तरीके से। अगर नेट लॉस आता था तो वो इधर आ जाता था, वो केस नहीं होगा। अगर लॉस होगा तो हम क्यों टैक्स देंगे भाई, हमें तो इनकम ही चाहिए, ठीक है ना। ये क्या है हमारा, ये नेट प्रॉफिट है। इस नेट प्रॉफिट पर यानी कि इस इनकम पर गवर्नमेंट हमसे क्या वसूलती है, ये बिजनेस की ही तो इनकम है, ये बिजनेस की ही तो इनकम है। इस बिजनेस की इनकम पर गवर्नमेंट हमसे टैक्स वसूलती है, ठीक है, जो इस चैप्टर में आता है। लेकिन इस बिजनेस की इनकम को जैसे आप दिखा रहे हो उस तरीके से ही गवर्नमेंट हाँ जी नहीं बोलने की, मतलब ये कि तुमने यहाँ पर सभी खर्चे माइनस कर रखे हैं, salary, rent, income tax, electricity bill, और भी तुमने जो भी पर्सनल हैं चाहे नॉन पर्सनल हैं, बिजनेस के हैं चाहे नॉन बिजनेस के हैं, वो आपने सभी खर्चे यहाँ से माइनस कर रखे हैं। गवर्नमेंट क्या कहेगी, भाई तुम्हारी इनकम कितनी, हम कहेंगे सर इतनी। गवर्नमेंट कहेगी दिखाओ जरा profit and loss account, income tax authority कहेगी हमने दिखाया, तो गवर्नमेंट कहेगी एक बात बताओ, इनकम टैक्स तुम्हारा खर्चा है या बिजनेस का खर्चा है? हम कहेंगे हमारी इनकम पर जो टैक्स दिया गया वो इनकम टैक्स। कहेगी गवर्नमेंट हटाओ इसे, समझना बात को, ये पर्सनल एक्सपेंसेस क्यों माइनस कर रखे हैं भाई, ये भी हटाओ। गवर्नमेंट क्यों कह रही है इन्हें हटाने को? प्रॉफिट एंड लॉस किसका बन रहा है भाई, प्रॉफिट एंड लॉस बन रहा है बिजनेस का, तो एक्सपेंसेस भी बिजनेस वाले होने चाहिए। आपने क्या कर रखा है, जो अलाउड एक्सपेंस हैं, जैसे कि ये एक्सपेंस अलाउड है, सैलरी है, रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल है, ये सब बिजनेस के खर्चे हैं तो ये अलाउड हैं। ये सब क्या हैं, अलाउड हैं।
लेकिन जो आपने इनकम टैक्स और पर्सनल एक्सपेंसेस हटाए हैं इसमें से, यानी कि माइनस करें हैं, वो माइनस जो कर दिया आपने वो डिसअलाउड एक्सपेंस है भाई। और डिसअलाउड एक्सपेंस तो आपको अलाउड होंगे ही नहीं फिर, बात समझ रहे हो। डिसअलाउड क्यों है? क्योंकि वो बिजनेस के नहीं है। बिजनेस के होते तो वो भी अलाउड होते, बिजनेस के एक्सपेंस नहीं है इसलिए वो कहलाए जा रहे हैं आपके डिसअलाउड एक्सपेंसेस। गवर्नमेंट क्या करेगी, इन दोनों पॉइंट्स को हटाने के लिए बोलेगी, बोलेगी कि इनकम टैक्स आपको उसकी छूट नहीं मिलेगी, पर्सनल एक्सपेंसेस की छूट नहीं मिलेगी, यानी कि हम दोनों इन, हम इन दोनों पॉइंट्स को इसमें वापस से ऐड करने वाले हैं। क्या क्या, एक तो इनकम टैक्स जो हमने माइनस कर रखा था और एक अपने पर्सनल एक्सपेंसेस। इस इनकम में हम क्या करेंगे, वापस से इसे प्लस कर देंगे तो हमारी इनकम बढ़ जाएगी, बट ऑब्वियस है बढ़ जाएगी। अब जो ये इनकम आई है हमारी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग, जो ये अब इनकम आई है हमारी एक्स वाई जेड, इस पर गवर्नमेंट क्या लेगी, टैक्स लेगी, क्योंकि ये जो इनकम आई है अब हमारी, ये हमारी टैक्सेबल इनकम है। यहाँ तक का मैटर क्लियर हो गया होगा। ये हमारी टैक्सेबल इनकम होती है, वरना प्रॉफिट एंड लॉस में तो हम ऐसे कोई भी खर्चा दिखा देंगे और गवर्नमेंट को बेवकूफ़ बना देंगे, लेकिन तुम्हें पता है गवर्नमेंट बेवकूफ़ नहीं है, ना ही कभी बनी है। वो तुम्हारा बेवकूफ़ ज़रूर बना देगी, तुम उसका बेवकूफ़ नहीं बना सकते हैं, ठीक है ना। तो कौन-कौन से खर्चे अलाउड हैं सर, कौन-कौन से डिसअलाउड हैं, क्या इनके बारे में कुछ कहा है? हाँ जी बिल्कुल कहा है। इनकम टैक्स एक्ट 1961 कहता है कि अलाउड एक्सपेंसेस की हम तुम्हें डिटेल देंगे, डिसअलाउड एक्सपेंस की हम तुम्हें डिटेल देंगे, उसके बाद अपना प्रॉफिट एंड लॉस तैयार करो ताकि आपको केस ही ना कराना पड़े कोई भी, और जो आपका नेट प्रॉफिट आएगा उस पर फिर हम टैक्स वसूल लेंगे। लेकिन क्वेश्चन क्या आएगा, अब क्वेश्चन आएगा ये ऐसे करके ना सारा पी एंड एल बना हुआ आ जाएगा तुम्हारे सामने, नेट प्रॉफिट भी क्वेश्चन में गिवन रहेगा। मजे की बात देखो, नेट प्रॉफिट भी क्वेश्चन में गिवन रहेगा, उसे उठाकर आपको स्टार्ट करना है क्वेश्चन, और फिर जो आपके डिसअलाउड एक्सपेंस है उनको ट्रीट करना है। यहाँ पर भी कुछ इनकम ऐसी इनकम होती हैं जो हमने खाम खा यहाँ ले रखी हैं, लेकिन वो बिजनेस की इनकम नहीं है, तो उन्हें भी हटाएंगे हमने। आगे बात करूंगा मैं आपसे इस बारे में, एक बार पहले आप इसे देख लो ज़रा ध्यान से क्या था ये। चलो चलो और आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा बात करते हैं। कुछ इनकम भी होंगी यहाँ पर। इनकम कैसी, ध्यान होगा आपको, हमने, अ, डिस्काउंट रिसीव करा, किसी चीज़ पर हमें डिस्काउंट मिल गया, बिजनेस की इनकम है, लेकिन हमें ब्याज मिला, इंटरेस्ट रिसीव्ड ऑन इन्वेस्टमेंट, हमें इंटरेस्ट रिसीव हुआ इन्वेस्टमेंट पर, तो क्या ये बिजनेस की इनकम है? नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं है बिजनेस की इनकम। हमारा काम ये थोड़ा ही ना है कि हम इन्वेस्टमेंट करते हैं पैसा कमाते हैं, हम तो माल को बेचने से पैसा कमाते हैं। या देखो सेल करने से हम जो इनकम कमाते हैं वो इनकम बिजनेस की इनकम है। ये इनकम जो इंटरेस्ट रिसीव वाली इनकम है ये तो अदर सोर्स की इनकम है भाई, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज वाले चैप्टर में जाएगी ये। इंटरेस्ट रिसीव ऑन इन्वेस्टमेंट। अच्छा सर डिस्काउंट रिसीव, भाई डिस्काउंट रिसीव तो बिजनेस की वजह से हुआ है ना, बिजनेस के किसी, अ, कार्य को करते हुए या कोई ट्रांजैक्शन को करते हुए हमें डिस्काउंट रिसीव हुआ है तो वो बिजनेस की इनकम है, इसे यहीं रहने देंगे, इसे नहीं छेड़ाखानी करेंगे। लेकिन अब ये इनकम तुम्हारी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज है, ले रखी है आपने PGBP वाले, अ, प्रॉफिट एंड लॉस में, तो आपको ये हटानी पड़ेगी। यानी कि हम इस वाली इनकम को इनकम अदर सोर्सेज में, ये जो आपने पॉइंट यहाँ ले रखा है उसके भी तो अमाउंट आ रही होगी नेट प्रॉफिट की, उसे हटा देंगे हम यहाँ से, ठीक है। इस बिजनेस की इनकम में से, इस वाली इनकम में से इसे पॉइंट को हटा देंगे। यानी कि मैं आपको अब कंप्यूटेशन का फॉर्मेट देने वाला हूँ, क्या चीज़ मतलब इसमें प्लस करनी है क्या माइनस करनी है उसे देख लेते हैं फटाफट से। चलो ये रही आपके सामने computation of income from business, ठीक है, इसे हटा देते हैं, चलो। हम्म। Computation of income from business क्या कह रहा है ये, नेट प्रॉफिट उठाओ सबसे पहले, net profit as per profit and loss account. जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बता रहा है नेट प्रॉफिट को, वो आप उठा लो, यहाँ रखो, ठीक है। एंड then add करो उसमें एक्सपेंडिचर जो आपके डिसअलाउड हैं और या इनएडमिसेबल एक्सपेंसेस हैं, यानी कि जो, अ, अलाउड नहीं है एक्सपेंस वो आपने अगर घटा रखे हैं, माइनस कर रखे हैं आपने पी एंड एल में से नेट प्रॉफिट को निकालते वक्त, तो भैया उन्हें प्लस करो, वापस लाओ, क्योंकि उनकी तुम्हें डिडक्शन नहीं मिलेगी, यानी कि वो डिसअलाउड एक्सपेंस हैं, उन्हें आप प्लस करो। बहुत आसान पॉइंट, कोई इसमें बहुत बड़ी बात नहीं है अभी। आगे आओ, दो पॉइंट को आप लेस कर लो। क्यों लेस कर लें, पहला लेस कर लो आप एक्सपेंडिचर या एक्सपेंसेस जो not debited to the P and L account हैं, allowed as per provisions. Provisions मैं बताऊंगा आपको, not debited to P and L का मतलब देख लो एक मिनट। कुछ ऐसे भी तो खर्चे हो सकते हैं जो हमने पी एंड एल में नहीं लिए, प्रॉफिट एंड लॉस में कोई एरर हो गई, हमसे छूट गया कोई खर्चा, हमने यहाँ रिकॉर्ड नहीं करा है, लेकिन वो एक्सपेंस है आपके बिजनेस का, तो उसकी हमें डिडक्शन अलाउड है। अलाउड है डिडक्शन तो हम क्या करेंगे, उसे यहाँ से माइनस कर देंगे, अगर हमने माइनस नहीं कर रखा है तो। एक्सपेंसेस होना चाहिए और अलाउड होना चाहिए बस वो। अगर वो not debited to the P and L account है, डेबिट का मतलब तुम लोगों को पता होगा, अगर वो हमने पी एंड एल के डेबिट वाली साइड में यहाँ नहीं ले रखा है तो हम उसे ले लेंगे, यानी कि हम उसे माइनस कर देंगे, ठीक है। आगे आओ, less incomes credited in the P and L account, जो इनकम हमने क्रेडिट करी हुई है पी एंड एल अकाउंट में, लेकिन वो डिफरेंट हेड्स की इनकम है, डिफरेंट हेड की इनकम है। मान लो मैं यहाँ पर कोई, अ, रेंट रिसीव कर लूँ, रेंट रिसीव्ड हुआ, मैंने ये पॉइंट बताया था, एक ये रहा रेंट रिसीव हुआ, तो रेंट रिसीव तो भाई इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है ना, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है, तो आप इन्हें यहाँ नहीं ले सकते। इसलिए हमें क्या करना होगा, इनकम्स जो हमारी क्रेडिट हो रखी हैं पी एंड एल अकाउंट में, डिफरेंट हेड्स की जो इनकम है उनको हमें लेस करना होगा, ठीक है, उनको हम लेस कर देंगे। उसके बाद में कैलकुलेशन करने के बाद में हम अपनी इनकम लाएंगे, इनकम फ्रॉम बिजनेस। यहाँ तक की बात बिल्कुल क्लियर हो गई होगी।
दोबारा देख लेना पॉज करके एक बार, अपना आराम से तुम लोग भी पढ़ लेना, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रोफेशन की इनकम कैसे निकलती है, प्रोफेशन की भी देख लेते हैं। दो लाइन है मुश्किल से, उन्हें भी अभी इसी वीडियो में ख़त्म कर डालते हैं। आगे फिर मैं आपको अलाउड एक्सपेंस और डिसअलाउड एक्सपेंसेस का पूरा चिट्ठा तुम्हारे सामने रख दूंगा। आराम से दो या तीन लेक्चर में हमारी ये जो PGBP का चैप्टर वो फिनिश हो जाएगा। आओ, computation of income from profession. अगर प्रोफेशन के केस में बनता है रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट या expenditure income and expenditure account, तो आपको रिसिप्ट्स मिलेंगी। Receipts low relating to the profession cash basis. Cash basis क्या है मैं आपको बताऊंगा न्यूमेरिकल्स करते वक्त, टेंशन नहीं लेनी है। रिसिप्ट्स जो आपकी प्रोफेशन से रिलेटेड होंगी उन्हें आप रख लो। रिसिप्ट्स का मतलब होता है जो आपकी इनकम है, जो आपकी प्राप्तियां हैं। प्राप्ति से मतलब जो भी आपको पैसा मिल रहा है प्रोफेशन से रिलेटेड, उसे आप रिसिप्ट्स मानते हुए रख लो, ठीक है। उसमें से माइनस कर दो बस payment relating to the profession, बस बात खत्म। यानी कि प्रोफेशन से रिलेटेड जो भी आपकी पेमेंट होगी उसे आप माइनस कर दीजिए, आंसर आ जाएगा आपका इनकम फ्रॉम प्रोफेशन, ठीक है। आंसर आपका आना है इनकम फ्रॉम प्रोफेशन। वापस जाना पड़ेगा हमें तो इनकम देखेंगे, नहीं जाना पड़ेगा सीधा सीधा तो रिसिप्ट्स उठाओ, कितनी रिसिप्ट्स हमें मिली, उसके बाद जो भी खर्चे थे प्रोफेशन से रिलेटेड वो माइनस करो, आंसर आपका, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं अभी। आगे मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में अलाउड एक्सपेंस और डिसअलाउड एक्सपेंसेस के बारे में, ठीक है गाइज। तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें, कम से कम अपने क्लासमेट के साथ तो शेयर कर दो, ताकि उन्हें मतलब हो सकता है कॉलेज में ना समझ में आ रहा हो या ट्यूशन जहाँ जा रहे हो ना समझ में आ रहा हो, तो शायद मेरी वीडियो से उन्हें समझ में आ जाए, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ यार शेयर ज़रूर करना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चलिए गाइस, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you.